chhattisgarh के रायपुर में आरएसएस की बैठक जारी है। मोहन भागवत और दत्तात्रेय होसबाले वहां पर मौजूद। राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा भी बैठक में शामिल। संगठनों के प्रमुखों के साथ समन्वय बैठक की जारी है। आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत इस समय डेरा डाले हुए chhattisgarh में, लगातार वहां पर बैठकों का दौर जारी है, लेकिन फिलहाल तो वहां पर जेपी नड्डा भी इस वक्त मौजूद हैं। सहयोगी गौरव मिश्रा लाइव जुड़ गए हैं पूरी जानकारी के साथ। गौरव, ताजा अपडेट क्या है? बैठक में किन बातों पर चर्चा और मंथन, और जेपी नड्डा भी बैठक में शामिल है, ये भी खबरें आ रही हैं। गौरव।
देखिए, बिल्कुल ये भी खबर स्पष्ट है कि जेपी नड्डा जो कि भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो इस अखिल भारतीय समन्वयक बैठक में, जो कि तीन दिवसीय पूरी बैठक है, उसमें शामिल हैं। वो कल भी यहीं पे रहेंगे, इस बैठक का हिस्सा रहेंगे। इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी के संगठन मंत्री बी एल संतोष भी इस बैठक में शामिल हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें, संघ प्रमुख मोहन भागवत इस बैठक का हिस्सा हैं। संघ सर कार्यवाहक, जितने भी संघ सर कार्यवाहक हैं संघ के अंदर, वो सभी इस बैठक का हिस्सा हैं। और ये बैठक बहुत महत्वपूर्ण है। इस वक्त मैं रायपुर में मौजूद हूं और ये जो जैनब मानस समिति का भवन है, यहीं पर ये पूरी जो बैठक है वो चल रही है। ये तीन दिवसीय बैठक जो है बहुत महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि ये chhattisgarh की राजधानी रायपुर में बैठक हो रही है और इस बैठक में सबसे महत्वपूर्ण जो निर्णय अब तक हुए हैं, आप देखिए जो उसके बैठक के आफ्टर इफेक्ट्स हैं वो दिखाई देने शुरू हो गए हैं। भारतीय जनता पार्टी की जो chhattisgarh की इकाई है उसमें कुछ बदलाव के संकेत मिल रहे हैं और इस बदलाव के संकेत के साथ बीजेपी ने हाल ही में, यानी बैठक के कुछ दिन पहले ही, अपना जो प्रदेश अध्यक्ष है, नेता प्रतिपक्ष और प्रदेश प्रभारी, उसको चेंज किया है। इसके अलावा सूत्रों से जो जानकारी मिल पा रही है, क्योंकि मिशन 2023 की तैयारी यहीं से राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ कर रहा है, क्योंकि chhattisgarh में चुनाव होना है, उसको लेकर के जिला स्तर पर संगठन में काफी बदलाव होना, यानी कि जो जिला अध्यक्ष हैं वो भी अब इसमें चेंज होंगे। इसके अलावा आदिवासी क्षेत्रों में जो संघ का प्रेरित संगठन है वो लगातार काम कर रहा है, खास करके धर्मांतरण जैसे विषय पर भी यहाँ पे चर्चा की जा रही है। और इस बैठक की अगर मैं बात करूं तो इसमें वनवासी कल्याण आश्रम के जो पदाधिकारी हैं वो भी इस बैठक के अंदर मौजूद हैं। और इस बैठक के अंदर जो सबसे बड़ी बात यह है, क्योंकि chhattisgarh की अगर हम बात करें, तीन चार ऐसे हिस्से हैं जो सबसे ज़्यादा आदिवासी जनजातीय हिस्से हैं, तो उन आदिवासी जनजातीय हिस्सों में आने वाले 2023 के इस चुनाव से ठीक पहले किस तरीके के प्रकल्प चलाने हैं, कैसे लोगों को जोड़ना है, खास करके जो अभी बड़े पैमाने पर धर्मांतरण चल रहा था और उन, उनके जाति पर भी लेकर के सवाल खड़े हो रहे थे, इसके अलावा उन सभी विषयों को लेकर के जो एक जनजागरण का काम है वो किया जाएगा।
जी
और मिशन 2024 की भी जो पूरी रूपरेखा है वो यहीं से बनाई जा रही है। बारह तारीख यानी कल का जो दिन है वो बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है।
लेकिन गौरव, जो बयान है जेपी नड्डा का, उस पर जमकर देखिए chhattisgarh में सियासत भी जारी है।
कल के दिन
भूपेश बघेल हो या फिर कांग्रेस संगठन, सभी हमलावर हो गए जेपी नड्डा पे इकहत्तर आदिवासियों की मौत को लेकर, और इसे पूरा राजनीतिक षड्यंत्र भी अब कहा जा रहा है। क्या वहां पर इस तरह की कुछ गहमा गहमी दिखाई दे रही है गौरव?
देखिए, संघ की बैठकों में इस तरीके के बयानबाजी का कोई स्थान नहीं होता है, क्योंकि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जो है वो जो तय समय है उन तय समय में तय विषयों पर चर्चा करता है। अखिल भारतीय स्तर की ये बैठक है जिसमें 245 अलग-अलग संगठनों के जो पदाधिकारी हैं, प्रमुख संगठनों के जो कि स्वयंसेवक भी हैं, इसके अलावा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के जो प्रेरित संगठन है, छत्तीस जो संगठन है देश भर के, वो इस बैठक का हिस्सा है। लिहाजा किसी प्रकार की कोई राजनीतिक बयानबाजी को लेकर के यहाँ पर कोई ऐसा जो खबर है वो नहीं है। हालांकि जो राजनीतिक बयानबाजियां हैं, संघ अपने आप को हमेशा उनसे दूर रखता है। इस बैठक के अंदर फिलहाल जो रणनीति है उन रणनीति पर चर्चा की जा रही है। साल में एक बार ये समन्वयक बैठक इसलिए की जाती है ताकि जो समन्वय है संगठनों के बीच में जो स्वयंसेवक हैं उनके साथ एक समन्वय स्थापित किया जा सके और उसी पर फिलहाल चर्चा की जा रही है। कल का दिन मैं आपको बता रहा था इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि कल बैठक का आखिरी दिन होगा और आखिरी दिन का जब बैठक होगा उसमें जो सर जो सर संघ चालक हैं, इसके अलावा तमाम जो पदाधिकारी हैं वो अपने तरफ से ब्रीफिंग देंगे कि दरअसल इस तीन दिनों तक चलने वाले अमृत मंथन में क्या क्या जो एजेंडे हैं वो तय किए गए हैं, वो बताया जाएगा।
जी, लेकिन क्या इस बैठक की कोई दूरगामी रणनीति भी है क्या आरएसएस के? क्योंकि छत्तीसगढ़ी बैठक के लिए क्यों चुना गया और क्या इसके पीछे कोई और वजह भी है या फिर वहां पर इस तरह की बैठक होते चली आई है छत्तीसगढ़ में? गौरव।
बिल्कुल, देखिए, निश्चित तौर पे बैठक बहुत दूरगामी हिस्सों को लेकर के की जा रही है और ये बात भी सबको पता है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जब कहीं पे बैठता है और बैठक करता है, क्योंकि जिस जगह पे इस वक्त मैं मौजूद हूं, आप कहिए पूरे देश का पावर सेंटर यहां पर बैठा हुआ है, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा की बात करें, संगठन मंत्री बीएल संतोष की बात करें, संघ प्रमुख मोहन भागवत की बात करें, सर जितने भी यहाँ पर संघ के प्रमुख लोग हैं उनकी बात करें, इसके अलावा छत्तीस वो संगठन जो देश भर में सबसे ज्यादा सक्रिय हैं और हर बड़े एजेंडे पर वो नजर आते हैं, वो सभी यहीं पर मौजूद हैं। तो अपने आप में 2024 की भी जो रणनीति है वो बेहद स्पष्ट हो, हो, हो चुकी है। और देखिएगा इस बैठक के समाप्त होने के बाद से जिन जिन एजेंडों पर चर्चा किया गया, क्योंकि जो सूत्रों से हमें जानकारी मिल पा रही है, संगठन में बदलाव देखने को मिलेंगे और निश्चित तौर पर वो सभी चीजों का जो होमवर्क है, जो लेखा जोखा है, वो यहां पर पूरी तरीके से विचार जो है वो साझा किया जाता है। छत्तीस संगठनों के प्रमुख यहां पर मौजूद हैं, सभी को समय दिया जाता है, उसी तय समय में वो मंच पर आकर के उन लोगों के सामने जो पदाधिकारी यहां पर पहुंचे हुए हैं अपनी बातों को मौखिक रूप से और लिखित रूप से भी।
बिल्कुल चल ठीक है गौरव, बने रहेगा, लौट कर आऊंगा। फिलहाल देखिए आरएसएस की बैठक जारी है, लेकिन इसी बीच एक और बड़ी खबर आ रही है। पीएम मोदी का एक और मास्टर स्ट्रोक, पुजारियों को ट्रेनिंग देगी अब केंद्र की सरकार, पद्धति के अनुसार तय होगी ये ट्रेनिंग कोर्स। एक लाख बहत्तर हजार पुजारियों को ट्रेनिंग देने का लक्ष्य रखा गया है। वेद जैसी संस्थाओं के जरिए ये ट्रेनिंग दी जाएगी।
सहयोगी गौरव लगातार अपडेट दे रहे हैं। गौरव, क्या इसे मास्टर स्ट्रोक माना जाए? देखिए, अभी 2024 के चुनाव की रणनीतियों पर चर्चा हम कर ही रहे थे, जिसमें कांग्रेस तो जुटी हुई है लेकिन बीजेपी भी मास्टर स्ट्रोक लगातार चल रही है। गौरव,
देखिए, बिल्कुल अपने आप में एक बहुत बड़ा ये मास्टर स्टॉक है उनके लिए, जो लगातार इस बात को कई राज्यों में जो मौलानाओं को, मस्जिदों को, मदरसों को जो फंड दिया जा रहा था, कहीं ना कहीं उस पर एक करारा प्रहार किया गया है नरेंद्र मोदी यानी केंद्र सरकार की तरफ से। दरअसल ये जो पूरी शुरुआत है ये कौशल विकास मंत्रालय की तरफ से इस पूरे पहल को किया गया है, जिसमें देश भर के एक लाख बहत्तर हजार जो प्रशिक्षित लोग हैं, जिनको प्रशिक्षण दिया जाएगा, जो जो पंडित वर्ग के लोग हैं उनको शामिल किया जा रहा है। इसके अलावा इस प्रशिक्षण के कार्यक्रम में विश्व हिंदू परिषद को शामिल किया गया है, क्योंकि विश्व हिंदू परिषद वो संस्था है जो इस प्रशिक्षण को देने का कार्य करेगी। हालांकि विश्व हिंदू परिषद इस काम को सालों से करती आ रही है, चूंकि अब केंद्र सरकार ने पहल की है तो केंद्र सरकार की तरफ से जो भी खर्चा होगा, जो भी इसमें लागत आएगी, सरकार देगी और विश्व हिंदू परिषद इस भूमिका में आएगा कि वो जगह जगह पर जो प्रशिक्षण का कार्यक्रम है वो प्रशिक्षण का कार्यक्रम करेगा। हालांकि इसमें रजिस्ट्रेशन की जो शुरुआत है वो भी हो चु, हो चु, इस रजिस्ट्रेशन की शुरुआत हो चुकी है। देश भर से अलग अलग राज्यों से जो रजिस्ट्रेशन है वो हो रहा है। सबसे ज्यादा रजिस्ट्रेशन तमिलनाडु से मिला है, बावन हजार जो पंडितों ने रजिस्ट्रेशन किया है खास करके प्रशिक्षण को प्राप्त करने के लिए। इसके अलावा गुजरात भी शामिल है, झारखंड भी शामिल है, महाराष्ट्र भी शामिल है। तमाम हिस्सों से जो लोग हैं वो इसमें रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं और सरकार का दृष्टिकोण बहुत साफ है। छह महीने का ये पूरा जो प्रशिक्षण का कार्यक्रम होगा, छह महीने में वो प्रशिक्षण देगी। इसके अलावा डिजिटल माध्यम से भी पूजा पाठ को किस तरीके से बढ़ावा देना है, एक अलग तरीके का पूरा जो प्रशिक्षण है वो दिया जाएगा, क्योंकि आपने देखा कि कोरोना के दौर में बहुत सारी चीजें जो है डिजिटल हो गई, तो इसीलिए पूजा पद्धति को भी किस तरीके से डिजिटल तरीके से किया जाएगा वो भी उनको सिखाने का काम जो है किया जाएगा। और केंद्र सरकार की तरफ से बाकायदे उन पंडितों को अनुदान दिया जाएगा ताकि जब वो प्रशिक्षण ले लें तो उनको जो लाभ है वो भी मिल सके। तो अपने आप में एक बहुत बड़ा मास्टर स्टॉक इसको कहा जा रहा है।
चलिए बिल्कुल, देखिए गौरव, सबसे पहले इस खबर को News India ने ब्रेक भी किया और सबसे पहले एक्सक्लूसिव जानकारी आपने भी पहुंचाई है दर्शकों तक। बहुत बहुत शुक्रिया गौरव पूरी जानकारी के लिए।